ओम क्लीम कृष्णाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY OF LIFE में मैं नीलम शुक्ला आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानेंगे कि वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसे मोहिनी एकादशी कहा जाता है, कब है, एकादशी की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, व्रत आपको कब धारण करना है और पारण करने का यानी कि व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या है, मोहिनी एकादशी व्रत का महत्व क्या है, संपूर्ण पूजा विधि क्या होगी और आज के दिन कौन सा उपाय करें जिससे कि इस व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो, या जो भी मनोकामना है, जिस भी कामना से हम आज के दिन भगवान श्री विष्णु की पूजा कर रहे हैं, हमारी वो मनोकामना पूर्ण हो, इसके लिए आज विशेष क्या करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देख लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। दोस्तों, मोहिनी एकादशी के दिन भगवान श्री विष्णु ने मोहिनी अवतार लिया था। धार्मिक मान्यता है कि समुद्र मंथन के बाद जब देव और दानवों में अमृत से भरा कलश पाने के लिए विवाद हो गया था, तब वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को भगवान विष्णु ने मोहिनी नामक स्त्री का रूप धारण किया था और इस मोहिनी रूप से भगवान विष्णु ने दानवों को मोहित कर लिया था और उनसे अमृत से भरा हुआ कलश लेकर देवताओं को अमृत पिला दिया, जिसे पीकर सभी देवता अमर हो गए। शास्त्रों के अनुसार उसी दिन से भगवान विष्णु की पूजा मोहिनी अवतार के रूप में मोहिनी एकादशी के दिन की जाती है और इस एकादशी को मोहिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। तो शास्त्रों के अनुसार मोहिनी एकादशी बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दिन भगवान श्री विष्णु की पूजा करने से किसी भी प्रकार की आपकी कामना हो पूर्ण होती है और किसी भी प्रकार की परेशानी हो आपकी, उस परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाती है। बात करें मोहिनी एकादशी कब है तो देखिए, वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी की तिथि प्रारंभ होगी 18 मई को सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट से और समाप्त हो रही है 19 मई को दोपहर में एक बजकर पचास मिनट पर। एकादशी का व्रत हमेशा सूर्योदय काल में रखा जाता है, तो सूर्योदयकालीन एकादशी हमें प्राप्त हो रही है 19 मई को यानी कि रविवार के दिन। इसलिए 19 मई 2024 रविवार के दिन मोहिनी एकादशी का व्रत रखा जाएगा। और एकादशी व्रत का पारण हमेशा द्वादशी तिथि के दिन किया जाता है, तो द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 19 मई को दोपहर में एक बजकर पचास मिनट पर और समाप्त हो रही है 20 मई को दोपहर में तीन बजकर उनसठ मिनट पर। 19 मई को सूर्योदय काल का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट पर और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम को सात बजकर सात मिनट तक। 19 मई को अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर में ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक और इस दिन राहु काल का समय रहेगा शाम को पाँच बजकर पच्चीस मिनट से शाम को सात बजकर सात मिनट तक। राहु काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और अभिजीत मुहूर्त में आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। एकादशी के दिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करना चाहिए, तो ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा चार बजकर पाँच मिनट से चार बजकर सैंतालीस मिनट तक।
सुबह अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते हैं तो इससे आपको गंगा इत्यादि नदियों में स्नान करने का पुण्य फल प्राप्त हो जाता है। तो मोहिनी एकादशी का व्रत हम धारण करेंगे 19 मई को। 18 मई को दशमी तिथि के नियम का पालन किया जाएगा और 20 मई 2024 को यानी कि सोमवार के दिन मोहिनी एकादशी व्रत का पारण किया जाएगा। तो पारण का शुभ मुहूर्त है सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सुबह आठ बजकर बारह मिनट तक। इसी शुभ मुहूर्त में हमें अपना व्रत खोलना चाहिए, क्योंकि अगर हम एकादशी व्रत का पारण शुभ मुहूर्त में नहीं करते हैं, व्रत अगर सही समय पर नहीं खोलते हैं, तो हमारे किए गए व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त नहीं होता। इसलिए एकादशी व्रत का पारण हमेशा शुभ मुहूर्त में करना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। और दोस्तों, इस चैनल पर आपको हर रोज पद्म पुराण की कथा सुनाई जाती है। अगर आप लोग अब तक नहीं सुन पा रहे हैं तो ज़रूर सुना कीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।